तो दोस्तों जब आप एक नया स्मार्टफोन पर्चेस करते हैं और पर्चेस करने के दुरान आपके पास को भी पुराना HD कार्ड होता है जिसमें आपका फोटो वीडियो डाटा होता है और उस HD कार्ड को आप नए स्मार्टफोन में लगाते हैं तो आपने देखाऊगा कि HD HDCard के जितना भी फोटो वीडियो होता है वो नए स्मार्टफोन के गैलरी में दखने को नहीं मिलता अब हम यहाइर स्वेजादी चलता है कि आखी लिए यहte- Dem estre 0版 का जो भी फोटो वीडियो है वो गैलरी सुक्षर्ण में देखने को नहीं मिल रहा है आपके फोन में अगर सो नहीं हो रहा है तो इसको कैसे सो करवा सकते हैं आपका फाइल अगर SD कार्ड में है तो आपको SD कार्ड में ही फाइल रहेगा पर जेतने भी फोटो वीडियो है वो आप गैलरी में ला सकते हैं गैलरी में तक देखिएगा वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब लाइक और सेर जरूप कर दीजेगा तो जो सेटिंग में आपको यहाँ पर बताने वाला हूं उसमें आपका दस फोटो देखने मिल रहा है और वो भी स्क्रीन सोट वाला एक फोल्डर से बनावा है बस यही फोटो वीडियो देखने मिल रहा है बाकि यहाँ पर को भी फोटो वीडियो नहीं सो हो रहा है आपको दिखा देता हूँ, SD card मैंने लगा के रखा है कि ने रखा है, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर SD card लगा के रखा हुआ है, चलिए इसको मैं यहाँ पर setup कर लेता हूँ, और setup करने बाद mobile को open कर लेता हूँ, दोस्ते जैसे आप यहाँ पर SD card लगाते हैं, तो SD card लगाने के बाद एक आपको यहाँ पर notification देखने को मिल जागा है, जैसे यहाँ पर run करेगा, उसके बाद अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे फिर से मैं आपको ग्यालरी एक बार open करवा के दिखा देता हूँ, आपको यहाँ पर interface देखने को मिल जागा, फोल्डर वाले सक्षर में अगर मैं यहाँ पर जाता हूँ, और फोल्डर वाले सक्षर में जाने के बाद सबसे पर यहाँ पर आपको internal set किया है, तो मैं आपको यहाँ पर दिखाता है, जैसे internal option मिलेगा, HD card वारा option देखने है, उसके लावा अगर मैं यहाँ पर download में जाता हूँ, download में जाने बाद WhatsApp, image पर अगर क्लिक करता हूँ, तो sent वाले option में जाओंगा, तो sent वाले option में जाने बाद देख सकते हैं, यहाँ पर काफी सारे photo देखने को मिल रहे हैं, तो यह photo आपको यहाँ पर 100 हो रहे हैं, पर क हो रहा है कि SD card में तो आपको यहाँ देखने को मिल रहे है, र क्या होता है? कि ग्यावरी में आपको देखने को नहीं मिलता है, तो चलिए इहाँ पर बात करते हैं, तो दोस्तों होता क्या है कि जैसे आप अपने mobile में SD card को ऄूज करते हैं, तो SD card को यूज करने के दुरान अगर आप अपने मुबाइल में software को update करते हैं या माल लिए कि factory reset कर देते हैं तो जो भी folder होता है वो corrupt कर जाता हूँ जब corrupt कर जाता है तो होता है कि वो file आपको gallery में देखने को नहीं बिलता है तो इसका simply क्या उपाय है सबसे पहले तो आप क्या करें यहां से back हो जाए तो चल आपको एक नया फोल्डर यहां पर बना लेना है अब क्या है कि जो नया फोल्डर बनाईएगा वो नया फोल्डर आपको यहां पर supported देखने को मिल जाएगा क्योंकि पुराना फोल्डर जो आपका यहां पर data है वो corrupt कर चुका है तो आपको क्या करना है more वाले option में जाना है create folder वाला option मिलेगा इस पर आपको click करना है click करने में चलिए मैं यहां पर लिख देता हूं WhatsApp तो जैसे मैं यहां पर लिखत देख सकते हैं यह फोल्डर में यहां पर बनाया है तो इस फोल्डर पर में यहां पर क्लिक करने बाद जो भी फोटर में यहां पर copy किया था वो एस डी कार्ड के वाटसेफ इमेज फोल्डर में paste कर देता हूं यह देख सकते हैं मैं यहां पर पेस्ट कर दिया है और आप उपर देख सकते हैं यह एस डी कार्ड में ही देखने को मिल जाएगा चलिए अगर मैं यहां से back होता हूं और back होने बाद अगर गैलरी वाले section में जाता हूँ और gallery वाले section में जाने बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं album वाले section में जाँगा other file में जाँगा तो whatsapp image के नाम से आपको यहाँ पर folder देखने मिल जाएगा और आप यहाँ पर देख सकते हैं और उसके बगल में आपको SD card यहाँ पर बनावा नजर आ रहा होगा तो यह SD card का file अब आपको यहाँ पर supported देखने मिल जागा उसी परकार से आप यहाँ पर वीडियो डाल सकते हैं उसके लाएग दोस्तों एक trick और है जैसे अगर आप यहाँ पर gallery को open करते हैं और open करने बाद को वीडियो अगर corrupt कर जाता है तो वो corrupted वीडियो आपको redent album वाले option में देखने मिलता है इस पर दोस्तों जैसे आप यहाँ पर click किजेगा तो वो आपको वीडियो देखने मिलेगा तो आप simply वहाँ से उसको restore भी कर सकते हैं तो आपने अभी देख लिए यह photo यहाँ पर आ चुका है चलिए अब मैं आपको यहाँ पर वीडियो भी दिखा देगा कि वीडियो आता है कि नहीं आता है तो फिर से मैं यहाँ पर file manager को open करने गा और इसी folder में उस वीडियो को मैं यहाँ पर डाल देता हूँ तो यहाँ पर क्या करता हूँ बैक हो जाता हूँ बैक होने बाद वाटसे वीडियो वाल आप्शन मिलेगा सेंट वाल आप्शन देखने मिलेगा और यह total video को मैं यहाँ पर select कर लिता हूँ मैंने यहां पे select कर लिया select करने के बाद यहां पे क्या कर लिए इसको copy कर लिता हूं मैंने यहां पे copy कर लिया आप यहां पे mode भी कर सकते हैं HD Card में जाने बाद फिर से यहाँ पर Miraj Folter पर क्लिक कर देता हूँ मैं ने यहाँ पर paste कर दिया और उसके बाद फिर से मैं यहाँ एहाँ सेचलरी वाले सक्षम में जाता हूँ और ली सेक्षम में डाल दे और उसके बाद यह सपोर्टेट करना चालूब कर देगा अब अगर आप यहाँ पर केमरे से को भी फोटो वीडियो सिलेट कीज़ेगा फोटो वीडियो क्लिक कीज़ेगा और SD कार्ड में अगर सेटिंग कर लेते हैं तो वो फोटो वीडियो आपको फिलाल यहाँ प